ਕੁਮਾਰ ਪ੍ਰਾਂਥਾ ਕੁਮਾਰ।
ਪ੍ਰਿੰਦਾ ਪ੍ਰਿੰਦਾ ਕੁਮਾਰ।
ਪੇਪਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ, ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੱਬੈਕ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹੇ ਸੁਬਾਹ ਦੇ ਵਕਤ। ਉਹਨੇ ਉਹ ਫਾੜ ਕੇ ਤੇ ਬਾਸਕਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁੱਟਿਆ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿ ਫਿਰ ਆਪੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਉਹਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਜਲੀਲ ਖੁਆਰ ਕਰਕੇ ਨਾ ਵਾਸਲੇ ਜਹੰਨਮ ਕਰ ਛੱਡਿਆ, क्योंकि मन सब्बा नबिय्यन फ़क़्तुलूहू।
ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ।
हमारे नबी पाक ने हदीस के बयान हदीस भी है कि जो भी नबियों की शान में गुस्ताखी करेगा उसका सर तन से जुदा किया जाए।
लब्बैक।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमा व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व अस्हाबि मुहम्मद अजमईन इला यौमिद्दीन। आमीन। तीन दिसंबर 2021 को sialkot की एक स्पोर्ट फैक्ट्री में होने वाले एक श्रीलंकन ऑफिसर के ज़ालिमाना कत्ल और उसके बाद उसकी लाश को सरेआम आग लगाने के हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है? प्लीज़ पहले की तरह ज़रा दलेरी से बयान करें। हाँ जी मेरे भाई, हमारी तो इस हवाले से दलेरी उस वक्त से है जबकि इन टॉपिक्स के ऊपर बात करना भी रियासती जुर्म समझा जाता था। यानी आठ से दस बारह साल पहले की भी आप मेरी videos देखें तो मैंने हमेशा एक्स्ट्रा जुडिशल एक्टिविटीज़ जो हैं, मावराए अदालत काम, ख्वाह वो कोई मजहबी जमात करे तौहीन मज़हब के नाम के ऊपर या कोई रियासती इदारा हुब्बुल वतनी के नाम के ऊपर, मैंने हमेशा डंके की चोट पे इसकी मजम्मत की है और आज तक कर रहा हूँ। आजकल तो फैशन बन गया है क्योंकि अब तो रियासती पॉलिसी ये बन चुकी है, उसी के तहत ज़रब अज़ब और रद्दुल फसाद, आपको पता है ये दो फौजी ऑपरेशंस पाकिस्तान में शुरू हुए। आज तो हालात बड़े साजगार हैं इस तरह के मामलात में बोलने पे। उस वक्त जब कि हमारे रियासती इदारों ने इन मजहबी जमातों को, दहशतगर्द तंजीमों को गोद लिया हुआ था उम्मत के और पाकिस्तान के वसी तर मफाद में, मैं तो उस वक्त भी कहता था कि ਤੁਹਾਡੇ ਗਾਟੇ ਫਿੱਟ ਹੋਣਗੇ, और देखो फिर कैसे गाटे फिट ਹੋਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਲਹਿੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਏ, एक गाटा ਲਾ ਕੇ लगता ਲਵਾਉਣਗੇ, अल्लाह ना करे ऐसा हो।
और फिर उसके बाद जो इंटरनेशनल प्रेशर आपको पता है कुछ अरसे से पाकिस्तान पे एफ ए टी एफ की शक्ल में आया, और अब तो G S P plus status भी पाकिस्तान का आलमोस्ट स्टेक पे लगा हुआ है। अल्लाह ताला कोई बेहतरी फरमाए और मुल्क की इकॉनमी बेहतरी की तरफ जाए, हालात व वाक़यात बेहतरी की तरफ जाएँ। फ़िल वक्त यानी ग्राउंड रियलिटीज़ तो यही बता रही हैं कि मुस्तकबिल करीब में कोई हालात बेहतर होते मुझे तो नज़र नहीं आ रहे। अल्लाह करे कि मामला कोई बेहतरी की तरफ चला जाए इंशाअल्लाह ताला। अब ये जो मेरे भाई sialkot के अंदर जो कुछ हुआ, इसकी जड़ें जो हैं वो बहुत पुरानी हैं। चालीस साल से हमने अपनी गलत पॉलिसीज़ की वजह से जो फसल बोई थी, आज उसका रिज़ल्ट हमारे सामने है। एक दिन में तो इतनी बड़ी ख़राबी नहीं आती, एक दिन में तो दीमक नहीं चाटती, एक दिन में तो ज़ख़म कैंसर नहीं बन जाता। इसको वो कहते हैं ना, ਥੀਂਦੇ ਥੀਂਦੇ ਥੀ ਜਾਂਦਾ है बंदा, ये वो वाला मामला हुआ है। आहिस्ता आहिस्ता मामलात ख़राब हुए और इस तरह की जितनी भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, मैं इसमें पहले नंबर पे मुजरिम अगर किसी को समझता हूँ तो वो हमारी रियासत है, रियासती इदारे हैं जिनकी सरपरस्ती हमारी मजहबी जमातों को इतना अरसा तक हासिल रही, उम्मत और पाकिस्तान के वसीतर मुफाद में, इन्वर्टेड कामर्स के अंदर। उसके बाद मजहबी जमातें और उसके बाद फिर हमारी जाहिल अवाम। लेकिन ड्राइविंग सीट के ऊपर रियासत होती है, उसमें चाहे हमारे हसास इदारे हों, चाहे हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हों, हुकूमती अहदेदारान हों, ये सब के सब इस मामले में मुजरिम हैं। सब ने ये मिल के हिस्सा डाला है जिसका आज हम रिज़ल्ट भुगत रहे हैं। ये तो जिसके साथ होती है उसको पता चलता है, टीवी पे देख लेना बड़ा आसान है। आप मुझे बताएं जिस तरीके से इन्होंने उस गैर muslim को कत्ल किया है और उसकी लाश के साथ जो कुछ किया, जिसकी Islam में कतन कोई इजाज़त नहीं है। बुखारी और muslim की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी को आग में जलाना, ये अजाब सिर्फ अल्लाह ताला के साथ ख़ास है कि वो अपने मुजरिमीन को क़यामत के दिन आग में जलाएगा। किसी मखलूक के लिए रवा नहीं कि किसी दूसरे को आग में जलाए। काफिर हो, मुसलमान हो, आप ये काम कर ही नहीं सकते। और फिर साथ सेल्फियां लेना, फिर आके फखरिया इंटरव्यू रिकॉर्ड करवाना कि हमने जहन्नम वासिल कर दिया।
ਕੁਮਾਰ, ਪਰਾਂਥਾ ਕੁਮਾਰ।
ਪਰਿੰਦਾ ਪਰਿੰਦਾ ਕੁਮਾਰ।
ਪੇਪਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ, ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੱਬੈਕ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹੇ ਸੁਬਾਹ ਦੇ ਵਕਤ। ਉਹਨੇ ਉਹ ਫਾੜ ਕੇ ਤੇ ਬਾਸਕਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁੱਟਿਆ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿ ਫਿਰ ਆਪੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਉਹਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ ਉਹਨੂੰ ਜਲੀਲ ਖੁਆਰ ਕਰਕੇ ਨਾ ਵਾਸਲੇ ਜਹੰਨਮ ਕਰ ਛੱਡਿਆ, क्योंकि मन सब्बा नबियन फक्तुलूहू।
ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ।
हमारे नबी पाक ने हदीस के बयान हदीस भी है कि जो भी नबियों की शान में गुस्ताखी करेगा उसका सर तन से जुदा किया जाए।
भाई तू कहां पे जाएगा? तुझे जन्नत का टिकट मिल चुका हुआ है मौलवियों की तरफ से। तुम लोग ये समझ रहे हो कि हम इस तरह के मामलात करके तो हम जन्नत में चले जाएंगे, और ऐसे मौके पे वो लोग आपको ज्यादातर बढ़ चढ़कर आगे नजर आएंगे जिन्होंने जिंदगी में नमाज भी कभी नहीं पढ़ी हुई होगी। इस तरह के काम करने में, लोगों को कत्ल करने में, इमलाक को आग लगाने में, एटीएम मशीन्स लूटने में, दंगा फसाद करने में, ये सबसे आगे आपको नजर आएंगे, क्योंकि उनको पट्टी ये पढ़ाई गई है कि ये सबसे आसान जरिया है जन्नत में पहुंचने का। और बेवकूफ नहीं है, समझदार हैं। आज तक किसी शख्स ने इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर अपनी मोटर बाइक को आग नहीं लगाई, अपनी गाड़ी को आग नहीं लगाई है, दूसरे को लगाई है। लिहाजा आप ये भी नहीं कह सकते कि कोई बोंगे हैं, बहुत समझदार हैं। और इस वक्त मुल्क जिस तबाही के दहाने पे पहुंच चुका है ना, मैं समझता हूं कि अगर अब भी हमारे बड़ों को अकल ना आई तो ये गली गली कत्लो गारत होगा। हमारे जो रियासती इदारों के बड़े हैं, पॉलिटिकल जमातों के बड़े हैं, इन्होंने तो ज़्यादातर ने दोहरी शहरियत ली हुई है, दूसरे मुल्कों में इन्होंने भाग जाना होता है रिटायरमेंट के बाद। हमें पूरी ज़िंदगी ये लोग हुब्बुल वतनी के दर्स देते रहते हैं, नेशनलिज्म के दर्स देते रहते हैं, पाकिस्तान से मोहब्बत, कौमी तराने ये चला चला के दिमाग ख़राब करते रहते हैं। और ख़ुद आप देख लें, ये पुराने जितने डिक्टेटर बाहर गए हुए हैं, हमें आग में झोंक के परवेज़ मुशर्रफ भागा हुआ है ना यहां से, देख लें। जब तक मर नहीं जाते जान नहीं छोड़ते। ज़ियाउल हक ने मर के ही जान छोड़ी है ना, वरना जो उस वक्त पॉलिसीज उसने सेट की थी, जो सऊदीया और ईरान की प्रॉक्सी वार को यहां पे सपोर्ट करके, वो आज तक हम भुगत रहे हैं। अब देख लें मीडिया के ऊपर क्या सारी गालियां जो है वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स को, प्राइम मिनिस्टर को खानी पड़ रही हैं, क्योंकि हमारी अवाम का जो है उतना नॉलेज तो है ही नहीं, उनको पता ही नहीं है कि मामलात टूटी कमंद कहाँ। जिस तरह मुहर्रम के दिनों में बैठ के सारे यजीद को रो रहे होते हैं और सिस्टम तो पीछे से खराब हुआ है, उसकी कोई बात ही नहीं करता।
ये तो फैशन है ना यजीद को रो लेना, आसान भी है, दूसरे पे बात करना ज़रा मुश्किल है। लेकिन मैं आपको बताऊं, अल्लाह का शुक्र है अब हमारे रियासती इदारों में पॉलिसी शिफ्ट आया है, उनमें इतना हौसला पैदा हो गया है कि उन्हें अपनी गलतियों का एहसास हुआ। जभी तो कुछ अरसे से हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब कई मुल्कों के दौरों पे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के दौरान, इंटरव्यूज़ के दौरान एलानिया तौर पे ये मान चुके हैं कि हमारी पुरानी जो पॉलिसीज़ थी वो बिल्कुल गलत थी। ये अलहदा बात है कि हमारे रियासती इदारों के किए हुए जराइम की तौबा का ऐलान हमारे प्राइम मिनिस्टर को करना पड़ रहा है। ये है दुख की बात। चले फिर भी हम कहते हैं कि ठीक है, पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स को ही बोझ उठाना चाहिए इदारों की गलतियों का, लेकिन उनको भी कुछ इस हवाले से ख्याल करना चाहिए कि वो भी मुस्तकबिल के लिए अपनी कोई जो डायरेक्शन है उसको दुरुस्त कर लें। आपको पता है कुछ अरसा कबल खुशाब के अंदर हमारे स्टूडेंट इमरान भाई जो bank manager थे रहीमहुल्लाह ताला, उनका बेदर्दी से एक गार्ड ने कत्ल कर दिया। हमारे स्टूडेंट थे, आप उनके जो फेसबुक का पेज है उस पर कई एक वीडियोस मेरी उन्होंने अपलोड की हुई थी और लोगों की भी की हुई थी। और मसला कोई और था, एक एक घंटे की जाके ये लोग नमाजें पढ़ते हैं और वो भी सिर्फ ड्यूटी आवर्स के अंदर। जब घर आ जाते हैं तो एक सलाम इमाम के पीछे होता है, दूसरा जूतियों वाली जगह पे होता है। और अगर कोई शख्स समझा दे कि मेरे भाई ये नवाफिल जो हैं ये कोई ज़रूरी नहीं है, या इनको आप बाद में पढ़ लो, आप ड्यूटी अपनी सही तरीके से अदा करो, इस बात का गुस्सा निकालने के लिए इसकी प्ली ली जाए और प्लस आ, उसको तौहीन मज़हब का नाम देकर कि जी ये तो अंबिया का गुस्ताख हो गया। ये भी हम अपनी तरफ से तय कर लेते हैं कि कौन सी चीज़ जो है वो अंबिया की गुस्ताखी है। उन्हें शहीद कर दिया गया, बाद में खैर मजम्मत करते रहे, अभी तक उसके कातिल को सज़ा हुई कोई नहीं है, सिर्फ कोर्ट ने डिसीजन किया है। और माशाअल्लाह पिछले दिनों आपने देखा है हमारे चीफ जस्टिस साहब किस तरह गरजे हैं। यार ये लोग बाद में अपनी तकरीरें देख के शर्मिंदा भी नहीं होते, इनके दावे देखें और इनके इनकी अदालतों के, मैं करतूत लफ्ज़ नहीं बोलता, कारनामे देख लें, आज तक किसी को इस तरीके से सजा नहीं हुई है। और किसी अगर जो कोई मजबूर शख्स जिसके ऊपर इस तरह का तौहीन मजहब का इल्ज़ाम लगा, उसको अगर अदालतों ने छोड़ भी दिया, शवाहिद नाकाफ़ी होने की वजह से या झूठा इल्ज़ाम होने की वजह से, अवाम नहीं उसे छोड़ती, वो अदालत से बरी होता है। ये कुछ अरसा पहले की बात है, हमारे झेलम शहर की तहसील है पिंड दादन खान, वहाँ पे वो एक मौलाना साहब थे, जमात इस्लामी से उनका ताल्लुक था, उन पर इस तरह तौहीन मज़हब का झूठा इल्ज़ाम लगा, काफ़ी साल उन्होंने कैद काटी, बाद में साबित हुआ ये बिल्कुल गलत है। बेचारे वो पहला जुम्मा पढ़ाने आए हैं तो वो बाहर निकले हैं तो उनको शहीद कर दिया गया।
ठीक, गोलियों की, और उनके साथ बेटा भी शहीद हो गया। यानी वो अदालतें छोड़ भी दें, अवाम नहीं छोड़ती। तरबियत ही ऐसी हुई हुई है, अवाम को कौन समझाए जी। लिहाजा आप ये समझ रहे हैं, जब आप किसी पे इल्जाम लगा देते हैं ना तौहीन मजहब का, झूठा भी, वो मारा गया, अब उसे कोई दुनिया की ताकत बचा नहीं सकती है, क्योंकि अदालत छोड़ेगी भी तो आशिकान रसूल सो कॉल्ड तैयार बैठे हुए हैं अपनी जन्नत पक्की करने के लिए, उसको जन्नत में भेज के क्या करेंगे। ये श्रीलंका वाला जो वाकया हुआ ऑफिसर का, sialkot में कह लें या वो उस रोड के ऊपर वजीराबाद वाली, और शुरू कहां से हुआ है, वो एक स्टिकर की बुनियाद बनाई गई है। यार स्टिकर को हटा देना या फाड़ देना, ये नबी इस्लाम की गुस्ताखी कैसे हो गई? वरना ये सारे मौलवी मुझसे पक्की ले लें, मैं आपको इस प्लेटफॉर्म से चैलेंज कर रहा हूं, सारे मौलवियों को जो ये समझते हैं ना कि किसी का स्टिकर उतारना ये तौहीन मजहब है, तो मैं आपको बताता हूं कि आप किसी बरेलवी की मस्जिद के बाहर जाकर देवबंदी या अहले हदीस का पोस्टर लगाएं कि फलां अहले हदीस मस्जिद में या अल्लाह मदद कॉन्फ्रेंस होगी, वो फाड़ ना दे, आप मुझे आके पकड़ लें। वो कहेंगे इससे इसका मतलब यह कि हमारे बापों के खिलाफ बात होगी यहां पे। आप किसी अहले हदीस की मस्जिद के बाहर जाके पोस्टर लगा दें लब्बैक या रसूल अल्लाह का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो फाड़ ना ना दे, आप मुझे पकड़िएगा। बल्कि ये कुछ अरसा पहले तबलीगी जमात, यार कितनी सॉफ्ट जमात है, उनकी मस्जिद के बाहर गवर्नमेंट की तरफ से एक बैनर लगा हुआ था तरावी की नमाज के हवाले से एसओपीस, ठीक है, पैनाफ्लेक्स के ऊपर, और उसमें लिखा था कि मसाजिद में और इमाम बारगाहों में आपने इतना सोशल डिस्टेंस रखना है। एक बंदे ने लाइटर के जरिए, जाहिर है वो आग लगा के जो इमाम बारगाह का लफ्ज था ना, उसे आग से उसमें फाड़ा हुआ था, सिर्फ मार्कर फेर के नहीं, कैंची लगा के नहीं, आग से। तो सर ये आपको आग में क्यों नहीं जलाएंगे? इनकी जहनियत ये है। और ये मैं आपको एक देवबंदियों की तबलीगी जमात की मस्जिद के बाहर का ये मैंने खुद पोस्टर देखा, और मैंने कई लोगों को दिखाया कि दुश्मनी का लेवल देखें। इसी तरीके से आप किसी शिया की मस्जिद के बाहर फजाइल सहाबा कॉन्फ्रेंस का बोर्ड लगाएं कि फलां देवबंदियों की मस्जिद में होगी, वो शाम तक फाड़ ना दे, आप मुझे आके पकड़ लीजिएगा। तो जब आप लोग खुद मौलवी होके, दीनदार होके एक दूसरों के पोस्टर फाड़ते हो, तो फिर अगर कोई गैर muslim कोई पोस्टर हटाता है, उस पर तौहीन मजहब कैसे हो गया? आप तो सब फिर तौहीन मजहब का मामला आपके ऊपर फिट हो जाएगा।
और हमारे पास तो फर्स्ट हैंड नॉलेज है। रात को भी मेरे एक स्टूडेंट से बात हुई जो उसी फैक्ट्री में उस वक्त अंदर मौजूद थे। सेवेंटी प्लस लोग उस फैक्ट्री में मौजूद थे। और ये जो मैं बात आपको बताने लगा हूं, ये अभी तक किसी चैनल ने डिस्क्लोज नहीं की है, ना शायद ये करें। सबसे बड़ा झूठ तो चैनल्स पे ये बोला जा रहा है कि वो जो ऑफिसर था श्रीलंकन, वो उस फैक्ट्री का मुलाजम था। वो उस फैक्ट्री का मुलाजम है ही नहीं था। उस फैक्ट्री में इंटरनेशनल लेवल की चीजें, किट्स वगैरह तैयार होती थी और वो बाहर की कंपनी, ये नाइकी मशहूर कंपनी है, ये उनसे काम करवाते थे। और सुपरविजन के लिए उन्होंने अपना एम्प्लॉय वहां पे रखा हुआ था जो देखे कि वो क्वालिटी को इंश्योर करे कि अच्छी क्वालिटी की चीज निकले उस फैक्ट्री में से। ज़ाहिर है पाकिस्तानी, आपको पता है, दो नंबरी में तो मशहूर है ना। तो वो जो श्रीलंकन ऑफिसर जो पिछले सात आठ साल से वहां पे था, वो उस फैक्ट्री के मालिक से तनख्वाह नहीं लेता था, बल्कि जिस फैक्ट्री के लिए वो फैक्ट्री काम करती थी उससे वो तनख्वाह लेता था। वो आउटसाइडर था क्वालिटी कंट्रोल करने के लिए वहां पे। और क्वालिटी कंट्रोल करने वाले जो लोग हैं, अब मैं भी एक जनरल मैनेजर लेवल के ऊपर मैंने मुख्तलिफ पोस्ट के ऊपर सर्व किया है, बीइंग अ मैकेनिकल इंजीनियर सरकारी इदारों के अंदर। क्वालिटी कंट्रोल वाले की तो वो सैंडविच बना होता है दोनों तरफ से। इससे लोग वैसे तंग थे, इवन इस फैक्ट्री का मालिक भी तंग था, क्योंकि वो कहता था इसकी सख्ती की वजह से कुछ मुलाजमीन छोड़ के चले गए। सख्ती ये थी कि भाई सही काम करो। वो पाकिस्तानी कौम तो करने के लिए तैयार नहीं है। हाँ तैयार है अपने मुल्क में नहीं, दूसरे मुल्कों में जाके, वहां जाके अच्छा काम करेगी। तो वो भी तंग था, बाकी मुलाजमीन भी तंग थे। गुस्सा ये था और निकाला तो ही मजहब के नाम के ऊपर। तो ये तो कोई मीडिया नहीं बता रहा कि वो बंदा तो मुलाजिम ही नहीं था। और लोग कह रहे हैं यार मालिक ने नहीं बचाया। मालिक ने क्यों बचाना था? मालिक शामिल है बीच में। सिक्योरिटी गार्ड्स दस के करीब मौजूद थे, किसी ने नहीं बचाया। क्यों बचाना था? वो शामिल है बीच में। तो वो हमारे स्टूडेंट बताने लगे, रात को मेरी डिटेल फोन पे बात हुई, वो कहते हैं मैं भी वहां पे मुलाजिम, वो कहते हैं हम सिर्फ तीन बंदे थे जिन्होंने हल्की सी आवाज उठाई कि ये काम ना करो। बाकी सत्तर जो लोग थे उन्होंने कहा अच्छा इसको तो बाद में देखेंगे, पहले इन्हां भुनांगे असी। तो कहते हैं हम तो जान छुड़ा के फैक्ट्री से बाहर निकले। तो मैंने उनको कहा कि अल्लाह का शुक्र है इस प्लेटफॉर्म से जुड़ने की वजह से आपकी आखिरत तो इंशाल्लाह बची है, दुनिया भी बच गई है कि आप इस गुनाह के अंदर शरीक नहीं हुए। लेकिन उन लोगों ने लिहाज नहीं किया।
और स्टिकर भी क्या, वो सफाई का सिलसिला वो काफी अरसे से उनका आपस में चल रहा था कि सफाई का एहतमाम करो, और उसी सिलसिले में कोई रंगो रोगन का या इस तरह का सिलसिला भी था वहां पे। वो एक स्टिकर था, उन्होंने राह चलते हुए, जिस तरह वो पोस्टर पुराने, हम भी घरों में से यार कई बार पुराने बैनर्स उतारते हैं, उन्होंने एक बैनर उतारा और ये जो बकवास कर रहे हैं डस्टबिन में फेंका, झूठ है। सीसीटीवी कैमरास 160 उनकी वीडियोस, और वो भी भाई मुझे बताने लगे कि वो फैक्ट्री मुलाजमीन इतने होशियार थे कि उन्होंने वो डीवीआर भी गायब करने की कोशिश की कि वो वीडियो ना पुलिस के हत्थे चढ़ जाए। वो तो उस शख्स की दलेरी है कि उसने पुलिस वालों के हवाले वो वीडियोस कर दी, वरना वीडियोस भी इन्होंने डिलीट करवा देनी थी जो अंदर रिकॉर्ड हुई है। अंदाजा करें आप कितने होशियार हैं ये लोग। तो वो उसने डस्टबिन में नहीं फेंका, उतार के उसने एक जगह पे रखा और बाद में उसको बताया गया भाई मेरे तो गुस्ताखी हो गई है। हाँ, तो उसने माजरत कर ली, मामला रफा दफा हो गया। लेकिन मैंने वही बताया ना, अदालत छोड़ देती है, अल्लाह माफ कर देता है, अवाम नहीं माफ करती। इन्होंने कहा बड़ा अच्छा मौका मिला है, उन लाने इन्हां ते असी गुस्सा, मीटिंग कॉल करके, खैर उनको टाइमली किसी ने बता दिया कि भाई आप निकले यहां से, ये तो नहीं छोड़ेंगे। और वो बेचारा अपनी तरफ से जान बचाने के लिए छत पे गया है, सोलर पैनल्स के नीचे छुपने की कोशिश की है, लेकिन पीछे मुजाहिदीन पहुंच गए हैं और जिस बेदर्दी से उन्होंने उनको कत्ल किया है, और यानी एक बड़े लेवल का जो पत्थर होता है ना, ये जो आपको सड़कों पे नजर आते हैं ना बड़े बड़े पत्थर, वो जो पार्टीशन के लिए होते हैं सीमेंट के, वो मारा है उसके ऊपर। तो जाहिर है क्या उसका बचना था। आप पोस्टमार्टम की रिपोर्ट नहीं आई, कोई हड्डी नहीं बची हुई, दिमाग भी बाहर निकल आया है, ठीक है ना जी। जाहिर है यही कुछ तो आप करेंगे। लाश को तो आग इन्होंने बाद में लगाई है, उस वक्त तक तो पुलिस भी आ चुकी थी, कम से कम ये लाश की बेहुरमती होने से तो बचा सकती थी, लेकिन पुलिस ने नहीं ये किया। लोग कहते हैं जी वो मॉब ज्यादा था इसलिए, और मेरे भाई पुलिस वाले भी तो वही अकीदा रखते हैं ना, <laughs> उनकी भी तो तरबियत वो इसी इमाम का हिस्सा है ना। ये जो पेशावर में था वो गाजी खालिद, गाजी खालिद जिसको कह रहे थे, किधर है अब? उस वक्त तो वकील उसके हाथ पांव चूम रहे थे, अंदर है ना, उसकी तो जिंदगी बर्बाद कर दी ना तुम लोगों ने ब्रेन वॉशिंग करके। उसके साथ पुलिस वाले सेल्फियां बना रहे थे, यहां भी लाश के साथ सेल्फियां बना रहे थे, आपने नहीं देखा? इस कौम की क्या इस्लाह होनी है जिनकी घुट्टी के अंदर इस तरह की वहशतनाक रवैये उन्हें पिला दिए गए हैं, वहां से फिर यही कुछ निकलेगा। तो ठीक है, हम तो भुगत रहे हैं, बड़ों ने भी भुगतना है, दुनिया में ना भुगते, आखिरत में तो जाके भुगतेंगे। हमारा काम तो सिर्फ हाईलाइट करना है, अवाम उन्नास को एजुकेट करना है कि बच जाए इन मौलवियों से, बहुत खतरनाक है। और मैं आपको बताऊं, ये जितने लोग आके मजम्मत भी कर रहे हैं, मुनाफिकाना मजम्मतें ये सारे लोग कर रहे हैं। मैं आपको अला वजह बसीरत कह रहा हूं, कोई बंदा अंदर से इस वाक़े की मजम्मत करने के लिए तैयार नहीं है। इसका अगर आपको सबूत चाहिए तो मेरा ख्याल है ये आपको जितने वीलॉग्स नजर आ रहे हैं सब जज्बाती बातें कर रहे हैं। मैंने सारों के देख लिए हैं, जितने बड़े बड़े एंकर्स हैं, मैं नाम नहीं लेता, फिर वो कहेंगे यार अली भाई ने हमारे भी वीलॉग को मुस्तरद कर दिया। काम अगर किसी बंदे ने किया ना तो एक बंदा है, वो सलीम साफी है। उसने रात को सवा घंटे का प्रोग्राम किया है जिरगा जियो के ऊपर, और उसने सारे बड़े बड़े मौलवियों को लिया है ऑनलाइन के, और एक तरह के सवाल सबसे पूछे हैं। वो आपको इस कौम की और कौम के मजहबी पेशवाओं की जहनियत खोल देंगे। ये काम और किसी बंदे ने नहीं किया। ठीक है, किसी को वैसे कोई पर्सनल इख्तलाफ हो सकता है किसी से, लेकिन जिसकी सच्ची बात है उसको मानना चाहिए। किस किस का उन्होंने लिया है? सबसे पहले मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब बरेलवियों के, बरेलवियों ही की तरफ से तहरीक लब्बैक के एक रहनुमा का, देवबंदियों के मुफ्ती तकी उस्मानी, मुफ्ती आजम प्लेनेट अर्थ ऑफ देवबंद, हाँ क्योंकि इंडिया वाले भी मानते हैं उन्होंने, लेकिन इन मुफ्तियों की गुफ्तगू सुने तो आपको शर्म आएगी कि ये लोग हैं हमारे बड़े बड़े मुफ्ती, तो बाकी शाही कोई नहीं। जो तू ਵਡਿਆਂ ਦੀ हालत है तो बाकी तो शाही कोई नहीं। उसके बाद उन्होंने लिया सिराजुल हक साहब को, जमात इस्लामी के अमीर, अहले हदीस की तरफ से जमीयत अहले हदीस के अमीर साजिद मीर साहब को, और हमारे मशहूर ज़माना ताहिर अशरफी साहब को, और अहले तशय्यो की जानिब से अमीन शहीदी साहब को। मैंने बड़ी दयानतदारी के साथ, बड़े सब्र के साथ वो पूरा प्रोग्राम देखा है, आप लोग भी देखें, उसके छोटे छोटे क्लिप्स भी हैं। चार दिसंबर 2021 जिरगा प्रोग्राम जियो के ऊपर सलीम साफी का इन उलमा के साथ अलग अलग छोटे छोटे क्लिप्स भी अपलोड किए हैं। सिर्फ एक बंदा है जिसने रीजनेबल गुफ्तगू की है और वो थे अमीन शहीदी साहब, चूंकि वो इसके इफेक्ट ही है ना इस पूरी दहशतगर्दी के। जाहिर है जी लाखों की तादाद में तो शिया कत्ल हुए हैं ना पिछले चालीस सालों के अंदर। उन्होंने वो सारी बातें की हैं जो करनी चाहिए थी, बाकी सब गोलमोल बातें कर रहे हैं। और सलीम साफी साहब ने पूरी कोशिश की है कि इनसे उगलवाया जाए। वो बात ही दूसरी तरह शुरू करते हैं, ये ये पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है, 295 सी को खत्म करने की साजिश है, चूंकि अदालतें इंसाफ नहीं देती हैं, फिर लोगों ने, अवाम ने ही कानून हाथ में लेना है ना, वो उल्टा उसको जस्टिफाई कर रहे हैं एक तरीके से, डायरेक्ट तो नहीं कर रहे। अच्छा, एक बात मैं इसमें जरूर कर दूं जो एक जुर्रत वाली बात है। पाकिस्तान में जो ये तौहीन रिसालत का या बाद में बुजुर्गों का भी आगे से 295 सी है, ए है, बी है, ये जो कवानीन है ना जी, इनमें एक शिक ज़रूर ऐड होनी चाहिए। हमारे उलमा का काम है, हमारे पॉलिटिशियंस का, रियासती इदारों के हेड्स का, मैं उनको मशवरा दूंगा कि इसमें शिक शामिल करें कि अगर कोई शख्स दानिस्ता या गैर दानिस्ता गुस्ताखी कर बैठे, दानिस्ता तो कोई नहीं सोच भी नहीं सकता, गैर muslim भी कोई सोचेगा इस मुल्क के अंदर, मुसलमान तो छोड़ दें आप, तो उसमें एक शिक ऐड करें कि अगर वो मुआफ़ी मांगता है जुडिशरी में पेश होने से तो उसे मुआफ़ कर दिया जाए। ये लादा बात है, अवाम नहीं मुआफ़ करेगी, लेकिन मुआफ़ी की शिक 295 सी में ऐड करना ज़रूरी है, अदरवाइज मुसीबत खड़ी हो जाएगी। मैं आपको ये बता रहा हूं कि ये इसका कोई एंड नहीं होगा। मैं 295 सी के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन जो कुछ वो है उसके हक में भी उस तरह नहीं हूं जब तक कि उसके अंदर ये मुआफ़ी की शिक शामिल नहीं की जाती। सूरतुल फुरकान की आयत नंबर 70 में अल्लाह ताला ने फरमाया अगर कोई शिर्क से भी तौबा कर ले हम उसके गुनाहों को नेकियों से बदल देंगे। तो सर शिर्क तो अल्लाह को गाली देना है। सूरह मरियम में नहीं आया कि जो अल्लाह के लिए बेटा तजवीज करता है करीब आसमान फट पड़े, जमीन शक हो जाए, पहाड़ रेजा रेजा हो जाए, अन दाऊ लिर्रहमानी वलदा, कि इन्होंने रहमान के लिए बेटा तजवीज किया। तो जब अल्लाह को गाली देने से दुनिया में अगर मरने से पहले तौबा कर लें तो माफी हो जाती है, तो अगर किसी और हस्ती की कोई तौहीन कर लेता है, गाली लेवल तक तो कोई जाएगा नहीं जो आपके जोम में है, जो आप एक दूसरे को भी गुस्ताख समझते हैं, तो उसमें माफी पेश की जाए। ये करने का काम है, ना कि ये कि फतवे लगा के उसके पीछे पड़ जाए और उसकी जिंदगी जो है वो अजीरन बना दी जाए, उसकी नस्लों की जिंदगी अजीरन बना दी जाए। तो ये सोचने की हमें ज़रूरत है। बस मैं तो इस चीज़ को हाईलाइट ही कर सकता था। मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से रिक्वेस्ट करूंगा, आर्मी चीफ से, और हमारे चीफ जस्टिस साहब जो अज खुद नोटिस लेने वाले इदारे में इस वक्त सबसे बड़ी पोस्ट के ऊपर हैं, मैं इनसे कहूंगा कि आप लोग इन सारे मौलवियों को गन पॉइंट पे करना पड़ता है, गन पॉइंट पे करें, अखलाक से मानते हैं अखलाक से मनवाएं, इनको ला के टीवी पे बिठाएं, इनके बड़ों को। ये छोटे छोटी जो शुरली हैं ना, इनकी नहीं मैं बात कर रहा, ये जो सारे बड़े जो मैं कह रहा हूं ना, इनको बिठाएं, ये खुद बोल के कहें, क्या बोले, मैं स्टेटमेंट मैं लिख के दूंगा। ये बनु उमैया की चालें जहां पे खत्म होती है वहां से हमारी अकल स्टार्ट होती है। ये आप लोगों को तो चार लेंगे, आपको तो लगेगा इन्होंने मजम्मत की है, लेकिन मजम्मत नहीं की होगी। वो बात को इस तरह ट्विस्ट करेंगे कि आपको समझ नहीं आएगी कि क्या कर रहे हैं वो।
स्टेटमेंट मैं लिख के दूंगा। इनसे ये कहें कि ये जो कुछ हुआ है, जिन लोगों ने किया है, ये कत्ल किया, उनको इसके बदले में सरेआम कत्ल किया जाए। प्लस आज तक जितने लोगों ने किसी गुस्ताख को, जेन्युइन गुस्ताख को भी मावराए अदालत एक्स्ट्रा जुडिशियल मर्डर किया है, चूंकि Islam के रूह से एक्स्ट्रा जुडिशियल मर्डर करना, मावराए अदालत कत्ल करना हराम है, लिहाजा उन सारे लोगों को कत्ल किया जाए और उन लोगों की फांसियां जस्टिफाई हों। हाँ जी, ਕਰਨਗੇ। ਉਹ ਇਹ ਤੇ ਗਾਇਬਾਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ, ਆਪਣੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹੋ, क्योंकि आप सारे एक दूसरे को काफिर समझते हैं। क्या बरेलवी अहले हदीसों को गुस्ताखे रसूल नहीं समझते? तो सारे अहले हदीसों की लाशें इसी तरह जलेंगी अगर बरेलवियों की हुकूमत आ गई। ये बात याद रखिएगा। और सारे बरेलवी जितने भी हैं, इनको अहले हदीस क्या मुशरिक नहीं समझते? तो अगर अहले हदीसों की हुकूमत आ गई तो इन बरेलवियों की लाशें आपको आग में जलती हुई नजर आएंगी। ये मेरी बात आप नोट कर लें। ये एक दूसरे को मुसलमान नहीं समझते, आपको धोखा देते हैं। इसकी भी स्टेटमेंट मैं आपको लिख के देता हूं कि इन्हें इनके बड़े लिख के दें कि हमारे सिवा जितने फिरके हैं, अगरचे हम उन्हें गुमराह समझते हैं, लेकिन एक ना एक दिन ये अपना अजाब भुगत के जन्नत में जाने में कामयाब हो जाएंगे। आपको एक आलिम भी ये बात लिख के देने के लिए तैयार नहीं होगा, क्योंकि वो फिर उनको मानना पड़ जाएगा कि ये मुसलमान है। वैसे कहते हैं कि हम मुसलमान मानते हैं, लेकिन वो तकिया करेंगे, तौरियतन बात कर रहे होंगे, Islam को कभी नहीं लिख के देंगे। और कैसे लिख दें, इनके बड़े एक दूसरे को Islam से निकाल गए। किस किस चीज का रोना रोया जाए। अब बात कहां से शुरू हुई थी, किधर निकल गई है। लेकिन ये सारी बातें इस मौका पर मैं अपनी इस नेशन को एक मुसले की हैसियत से, एक डॉक्ट्रिन देने वाले पेशवा ना कहें, स्पीकर की हैसियत से, ये बड़ा अच्छा मौका है कि मैं इनको डायरेक्शन दे दूं, ताकि हमारे मां बाप को तो वरगलाया था, हमारे आबाओ अजदाद को तो इनके बड़े बड़े बाबे वरगला गए, हमारी आने वाली नस्लें तो इन लोगों के शर से बच जाएं इंशाअल्लाह ताला। ये मैं आपको बता दूं, तब्दीली आ चुकी है। अब लोग इस हवाले से एजुकेट हो रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है। सोशल मीडिया अल्लाह की तरफ से वो नेमत है जिसने हमारे बच्चों को पॉलिटिकली भी मेच्योर कर दिया और religion के पॉइंट ऑफ व्यू से भी मेच्योर कर दिया। जो जो दो नंबरी कर रहा है, ख्वाह वो किसी सियासी जमात से है, किसी रियासती इदारे से है, किसी मजहबी जमात से है, सबकी दो नंबरियां खुल के सामने आ रही है, बच कोई नहीं रहा। अल्लाह का शुक्र है, मैं इसको नेमत समझता हूं। और ये भी अभी सोशल मीडिया ने टेक अपना मामला किया होता है, इन्होंने दबा जाना था ये वाला मसला भी।
अब ये लाख कहते रहे जी हम जो है वो इजहार यकजहती करते हैं जी, फलां करते हैं जी, बंदा मर गया, उन बंदा ਕਿਹੜਾ वापस आना है, लाश आप लोगों ने जला दी, अब पीछे क्या बच गया? बातें इनकी सुने बस, इसके अलावा इनके पास करने को कुछ नहीं है। इसका हल यह है कि एलानिया सजाएं हों इनको, जितने लोग पकड़े गए हैं एलानिया सजाएं हों, और उसी तरीके से सजा हो जो सूरतुल मायदा में आया है कि आंख के बदले आंख, पहले जान के बदले जान, आंख के बदले आंख, नाक के बदले नाक, कान के बदले कान, दांत के बदले दांत, और हर जख्म के बदले उतने लेवल का जख्म। ये सूरतुल मायदा में अल्लाह ने फरमाया ये अल्लाह की तरफ से सजा है। जिस तरीके से उसे कत्ल किया है ना, इसी तरीके से ये सौ बंदा क्या एक हजार भी वो कत्ल होंगे। और सूरतुन नूर में आया कि जब इस तरह की सजाएं दी जाएं तो मुसलमानों का गिरोह उसे वेट करे ताकि बाकियों के लिए डेटरेंस हो, इबरत हो। इलानिया ये सजाएं होनी चाहिए, ये कोई जालमाना सजा नहीं है। ये तो आपके किसी बच्चे, भाई या वालिद के साथ ये हुआ होता तो फिर मैं आपसे पूछता, फिर पता चलता है दूसरों के लिए तो कहना बड़ा आसान है। और Islam इस हवाले से इतना सेंसिटिव है, इतना सेंसिटिव है कि सूरतुल मायदा में अल्लाह ताला ने फरमाया जिसने एक जान को कत्ल किया गोया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल कर दिया। इंसान की बात हुई है, मुसलमान की नहीं हुई। यानी पाकिस्तान ने श्रीलंका पूरे को कत्ल कर दिया, आप समझ लें इस वाकये के बाद, चाहे वो एक पाकिस्तानी ने किया। और फिर साथ है जिसने एक इंसान की जान बचाई गोया उसने पूरी इंसानियत की जान बचा ली। और इसका क्लाइमेक्स वो सूरह अल बकरा की आयत है, वलकुम फिल किसासी हयातुन या उलिल अल्बाब लअल्लकुम तत्तकून। ए लोगो, अग ए अकल वालो, किसास में पूरी इंसानियत की जिंदगी छुपी हुई है ताकि तुम तकवा इख्तियार कर सको, डर जाओ। बाकी जराइम में तो अल्लाह ने कहा कि मुआफ करो, मुआफी की रविश इख्तियार करो, अल्लाह बदला देगा। लेकिन कत्ल के बदले में अल्लाह ने डिस्करेज किया है कि इसके बदले दियत ना ली जाए, मुआफी ना की जाए, अगरचे जायज है एज ए लास्ट रिजॉर्ट। कहा गया वलकुम फिल किसास, कत्ल के बदले कत्ल करने में पूरी इंसानियत की जिंदगी छुपी हुई है, क्योंकि कत्ल के बदले कत्ल होगा। आप मुझे बताएं, अगर ये कत्ल के बदले कत्ल करके इबरतनाक सजा दी जाए इस तरह के लोगों को, तो आंदा कोई सोचेगा भी? लोगों को पता होता है जनाब काम डालो, अपनी जन्नत भी पक्की, अपने पिछलों की दुनिया भी पक्की, मरने के बाद मजार आपका बनेगा, उस पर चंदे आएंगे, आपकी नस्लें संवर जाएंगी और आपके जनाजे में लाखों लोग शरीक होंगे। जी नहीं होते लाखों लोग शरीक? हाँ, ये हमारी हालत है। तो ये तो आप समझ लें दुनिया और आखिरत इन्वर्टेड कामा में संवारने का एक जरिया बन चुका है इन लोगों का।
सही बुखारी में है, सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु को एक नाहक कत्ल की खबर पहुंची। आपने उसमें फरमाया कि अगर ये पूरा इलाका भी इस कत्ल में शरीक हुआ मैं सबको कत्ल करवा दूंगा। और इसको सपोर्टिव और रवायत है, अगरचे उसकी सनद कमजोर है, लेकिन इस बुखारी की हदीस की वजह से मैं उस हदीस को सही समझता हूं जो जामिया तिरमिजी में मौजूद है कि अगर जमीन व आसमान की सारी मखलूकात मिलके एक मुसलमान को कत्ल कर दें या एक इंसान को कत्ल कर दें, अल्लाह इस चीज की परवाह नहीं करेगा। अल्लाह ताला पूरी कायनात को जहन्नम में फेंक देगा। अल्लाह को कोई परवाह नहीं, अल्लाह के नजदीक इंसानी जान की एक कदर है। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है, क़यामत के दिन सबसे पहले कत्ल के मुकदमे का फैसला होगा। हुकूकुल्लाह में सबसे पहले नमाज का फैसला होगा, जो अबू दाऊद में हदीस है, लेकिन हुकूकुल इबाद के मामले में पहले कत्ल का फैसला होगा, और यह हदीस बुखारी मुस्लिम में। फिर जामिया तिरमिजी में सुनन अबी दाऊद के अंदर हदीस मौजूद है कि क़यामत वाले दिन कातिल अपने मकतूल को पेशानी के बालों से घसीटता हुआ अल्लाह के अर्श के पाए के पास पहुंच जाएगा, इस हाल में कि उसकी रगों से खून बह रहा होगा और कहेगा या अल्लाह इसने मुझे दुनिया में कत्ल किया था, आज मुझे बदला चाहिए कि इसने मेरी जान क्यों ली थी। और सुनन नसाई में तो आगे अल्फाज हैं, ए हुक्मरानों किसी के नाहक कत्ल पर मदद ना करो दूसरे की, ये भी अल्फाज मौजूद है। फिर जामिया तिरमिजी के अंदर, सुनन अबी दाऊद के अंदर, सुनन इब्न माजा में मौजूद है कि एक मुसलमान की हुर्मत काबे की हुर्मत से भी ज्यादा है। जाहिर है कि फिर ये वाले मामला तो होंगे ना। सुनन अबी दाऊद में हदीस है कि या अल्लाह क़यामत के दिन शिर्क को माफ नहीं करेगा या किसी मोमिन के कत्ल नाहक को माफ नहीं करेगा। अच्छा, बाज़ लोगों के दिमाग में ख्याल आ रहा होगा कि ज्यादातर तो मुसलमान के कत्ल के बारे में है, तो Quran से तो मैंने इंसानियत का कत्ल पढ़ा, ले लें आप ये भी फक्की फिर ले लें। सही बुखारी में हदीस है, जिसने एक जिम्मी काफिर को कत्ल किया जो टैक्स पेयर था, यानी वो जिजिया देकर या उसके साथ मुआहिदा था, वो रह रहा था मुसलमान रियासत में और है काफिर था, जिसने उसे कत्ल किया, बुखारी के अल्फाज हैं कि क्यामत वाले दिन वो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएगा, हालांकि जन्नत की खुशबू चालीस साल की मुसाफत से आ रही होगी, क्योंकि क्यामत का दिन Quran में है ना पचास हजार साल का दिन है, तो वो पचास हजार साल में से जब चालीस साल रह जाएंगे ना तो जन्नत की खुशबू आना शुरू हो जाएगी जिन्होंने जन्नत में जाना होगा। लेकिन उस मुसलमान को जिसने नाहक एक काफिर को कत्ल किया हुआ, उसे खुशबू भी नहीं आएगी, यानी मुराद क्या उसमें जन्नत हराम। लिहाजा ये कान खोल के सुन लें, और ये वो सारी आयतें और हदीसें हैं जो हमारे मीडिया पे चलनी चाहिए। ये तो मुसलमान को कत्ल कर रहे हैं। आज पाकिस्तान में एक मुसलमान को हिंदू ईसाई से खतरा नहीं है, दीन पे बोलते हुए मुसलमान से खतरा है। मुझे बताएं, आप किसी हिंदू को दीन की दावत दें, आपको यह खतरा नहीं होगा पाकिस्तान में कि वो आपको मारेगा, लेकिन किसी मुसलमान को उसके मसलक के खिलाफ Quran और सुन्नत जिसे वो खुद भी मानता हो दिखाएं तो आपको ये डर लगा रहेगा कि ये तो भड़का देगा मुझे। इसीलिए तो आपके जो भी उलमाए दूसरे मुल्कों में जाके नहीं बैठे हुए। जावेद अहमद गामदी साहब, ठीक है, मुझे भी उनसे इल्मी इख्तलाफ है, लेकिन क्या उनको हक नहीं कि अपना पॉइंट ऑफ व्यू बयान करें? और जब इस मुल्क में चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी वाले ओपनली तबलीग कर रहे हैं और अपने उस बाबे का रद्द करने के लिए तैयार नहीं है, अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह पार्टी वाले ओपनली तबलीगें कर रहे हैं और उनका रद्द करने वाला कोई तैयार नहीं, तो गामदी रसूलुल्लाह तो नहीं उसने पढ़वाया हुआ, उनको नहीं हक के अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखें। तो देख लें, बेचारे पहले मलेशिया थे, अब अमेरिका में। ये हालत है, यहां से लोगों को मुल्क छोड़ के जाना पड़ जाता है। यहां तो मुसलमानों की जान महफूज नहीं है, गैर मुसलमानों को तो आप छोड़ दें। अच्छा, अक्सर आपको यह भी कहते हुए हमारे मुसलमान भाई नजर आएंगे, Islam बड़ा अच्छा दीन है, मुसलमान बुरे हैं। वो एक कहानी कहानी बंद करो, ये धोखे देने बंद करो, खुदा दा ना जे। कोई भी दरख्त अपने फल से पहचाना जाता है। ये अब काफरों को कायल कर सकते हैं कि Islam बड़ा अच्छा दीन है, वो कहेंगे अच्छा इतना ਚੰਗਾ है तो पूरी दुनिया की जिंदगी अजीरन बना दी हुई है मुसलमानों ने। हम कहेंगे नहीं नहीं, ये तो Islam के रिप्रेजेंटेटिव नहीं है जी, ये चंद एक लोग हैं। और भाई आपके ही लोग हैं। जब तक हम खुद मिसाली मुसलमान नहीं बनते, जब मुसलमान मुसलमान के शर से डर रहा है कि मुझ पे तौहीन मजहब का इल्जाम दूसरा मुसलमान ना लगा दे, हम काफिर को किस मुंह से कहेंगे कि भाई जी आप Islam कबूल करें, देखें Islam बड़ा अच्छा दीन है, मुसलमान बुरे हैं। ये जज्बाती जुमले हैं मेरे भाई, ये आपकी किसी ने नहीं मानने जब तक आप प्रैक्टिकली सबूत नहीं देंगे कि वाकई Islam अच्छा दीन है और इतना अच्छा दीन है कि माशाअल्लाह कोई मुसलमान चलने के लिए तैयार नहीं हो रहा, इतना ਚੰਗਾ दीन है और पूरी दुनिया को इस पर चलवाने के लिए तैयार हो रहा है, तो इसमें Islam का कोई कसूर नहीं है। ये बात ठीक है, मुसलमानों का है, लेकिन मुसलमान भी किस मुंह से फिर जाके गैर मुसलमानों को Islam की तरफ बुलाएंगे? वो तो आपको कहेंगे यहां तो मुसलमान महफूज नहीं, उनको हम यहां पनाह दे रहे हैं और तुम हमें कह रहे हो Islam कबूल करो तो अमन में आ जाओगे। Islam का तो मतलब ही अमन है दुनिया और आखिरत में। वाह वाह वाह, वो कहेंगे ये अमन है कि आपके सारे मौलवी मुसलमानों के शर से भाग के हमारे पास पनाह लिए हुए हैं, ए जी अमन ਤੁਹਾਡਾ कर लो ਗੱਲ। ये कहानियां करानियां बंद करो। कबूतर की तरह आंखें बंद करने से कुछ नहीं होना, बिल्ली गायब कोई नहीं होनी। आंखें बंद करें थोड़ी देर में वो आपकी गर्दन मरोड़ देगी, और जिस तरह इस वक्त मरोड़ी जा चुकी है पाकिस्तान में अक्सरियत का हाल क्या है वो आपके सामने है। इस मुल्क के हालात के बारे में दुआई की जा सकती है और ये हर बंदे की इंडिविजुअल की जिम्मेदारी है कि दूसरे को एजुकेट करे कि इन लोगों के इन नरगों में ना हो, ये आपको किसी और तरफ ले जाएंगे, इन्होंने आपकी दुनिया तो बर्बाद करनी ही करनी है, आखिरत भी बर्बाद कर देनी है। और प्रैक्टिकली आप देख रहे हैं कि आखिरत इन्होंने बर्बाद कर दी हुई है, छोड़ा तो कुछ नहीं हमारा।
तो छोटी छोटी बातों को गुस्ताखे रसूल का नाम दे के, तौहीन मज़हब का नाम दे के अपनी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं। आखिर में मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से और आर्मी चीफ से और हमारे चीफ जस्टिस साहब हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा होश के नाखून लें। यकीनन मेरी बदगुमानी है आप सारों के बारे में, हुस्न ज़न तो नहीं कहना चाहिए कि आप लोगों ने तो रिटायरमेंट के बाद यहाँ से निकल जाना है, हमें इस आग में ना झोंक के जाएं और मंतकी अंजाम तक इस मामले को पहुंचाएं, सरेआम इनको सजाएं दी जाएं ताकि हमारी आने वाली नस्लें इस शर से महफूज हो सकें इंशाअल्लाह ताला। बस हम सिर्फ हाईलाइट ही कर सकते थे। मैं यानी शायद इस पूरी गुफ्तगू में कोई सख्त बातें भी कर गया हूँ, लेकिन आप उसके पीछे जो मेरी थीम है उसको आप समझने की कोशिश करें। और मैं आपको जो बातें बता रहा हूँ ये आपको ना कोई मजहबी प्लेटफॉर्म वाला बताएगा, ना सिविल सोसाइटी से कोई बेचारा जुर्रत करेगा ये बातें आपको करने की, उसको तो वैसे ही किसी ने नहीं मानना। मजहबी लोग तो इस पूरे सिस्टम के बेनिफिशरी हैं, उन्होंने तो ये बातें आपसे करनी नहीं है। मैंने कोशिश की है कि मुख्तसर वक्त में जो अपना दर्द दिल था वो आप लोगों के सामने रख दूं। सल्लु अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व अस्हाबि मुहम्मद अजमईन इला यौमिद्दीन, आमीन।